begusarai में गिरिराज दा जब तक रहेंगे कभी विकास नहीं होगा। रिफाइनरी में एक भी लोकल आदमी को काम नहीं दिया जाता है। पेप्सी प्लांट खुला हाल में सब गिरिराज दा जिनको चाहे अपना लोग को सबको अपना काम दिए और अपने ही समाज के लोग को काम दिए। वो अति पिछड़ा समाज ठका रहा है, अति पिछड़ा समाज के वोट से वो जीत जाते हैं। हम लोग को बात को आगे तक पहुंचेगा तब तो विकास होगा, वहां तक कोई जान ही नहीं पाता है। begusarai के लोग दिल्ली, पंजाब, हरियाणा जाके खटता है, लेकिन बगल में प्लांट खुला है, एक भी begusarai के लोग को उसमें न काम मिला है। जहां मजदूर का वेतन आय होना चाहिए इक्कीस हजार तो अठारह हजार दे के तीन हजार अपने पॉकेट में रख लिए, बाहर से मजदूर ला के काम करवा रहे हैं। अति पिछड़ा समाज के उम्मीदवार आज यदि begusarai से चुनाव लड़ता तो begusarai से गिरिराज दा कभी begusarai से जीत के नहीं जाता। किसी गरीब के बाल बच्चा को रिफाइनरी के तरफ से सौजन्य से क्या मिलता है, सो हमको बताइए। कुछ नहीं मिलता, हम तो नहीं देख रहे हैं। लालू यादव चाह लेगा तो इस बार भी पच्चीस में सातों के सातों सीट begusarai से लेके जाएगा।
देखिए, begusarai में अभी हमारी मौजूदगी है और लगातार पिछले तीन दिनों से begusarai के दौरे पे हम हैं। दौरे के दौरान बहुत सारी कमियां नजर आ रही है begusarai में और बहुत सारे लोगों का शिकायत है यहाँ के स्थानीय व्यवस्थाओं को लेकर। यूं कह ले तो begusarai में फैक्ट्रियों का भंडार है, पूरे bihar का औद्योगिक जिला कहा जाता है begusarai में, लेकिन फिर भी begusarai की जनता ही बेहाल है और begusarai की जनता ही बेरोजगार है। ये बहुत बड़ा सवाल है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए आरजेडी के नेता कह लीजिए या अति पिछड़ा के प्रकोष्ठ महासचिव हैं मुकुल सरदार जी हैं, इनसे जानेंगे। ये यहाँ पे लगातार जुड़े रहते हैं, समाज सेवा में इनकी काफी भागीदारी देखी जाती है। मुकुल सरदार जी, पहले तो बहुत बहुत स्वागत करेंगे।
सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने अपना कीमती समय निकाल के हम लोग begusarai के बाघा के पवन धरती पर आए हैं, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। और बता देना चाहते हैं कि आपने begusarai समस्या पर बात रखा, बहुत अच्छी बात है।
जी।
और begusarai के बद-, मतलब बुझिए कि उद्योग के मामला में begusarai सबसे आगे ऊपर देखा जा रहा है, लेकिन यहाँ के स्थानीय लोग को उद्योग के नाम पर सिर्फ ठगा जा रहा है।
बिल्कुल।
यहाँ के लोकल लोग को एक भी रोजगार नहीं है, जो कि बाहर पलायन करते हैं।
क्यों नहीं मिल रहा, आखिर कहाँ पे दिक्कत आ रही है ये बताएं।
देखिए, नहीं मिलने का कारण है कि आज तक यहाँ के समाज के लोग को कभी कोई उस, उस जगह पर नहीं पहुँचे हैं जो कि इनकी लहक और लड़ाई लड़ सके। काहे कि यहाँ के सांसद जो भी हैं गिरिराज दा, वो भी आज तक बगल में पेप्सी प्लांट खुलवाए हैं। पता कर लीजिएगा आपकी यहाँ के लोकल एक भी राजनीतिक सरोकार जो भी हैं, यहाँ से विधायक हैं, चाहे मान लीजिए मेयर हैं, चाहे जिला परिषद, जो भी पोस्ट पर हैं, सभी ऊंचे वर्ग के लोग हैं।
बिल्कुल।
और मजदूरी करने के लिए जो भी जाता है वो अति पिछड़ा समाज को हो, चाहे दलित समाज को हो, अल्पसंख्यक समाज को हो, इनका नेतृत्व कोई सही ढंग से नहीं कर पाते हैं। बगल में रिफाइनरी है, आय प्रदूषण begusarai जिला पूरे भारत में प्रदूषण में नंबर वन आता है, लेकिन रिफाइनरी के जरिए जो भारत सरकार जो आम, आम जवान, आम जनता के लिए जो सुविधा दी है, वह सुविधा आम जनता के तक नहीं पहुंच पाता है।
सबसे ज्यादा प्रदूषित शहर बन चुका है।
इसका कारण है कि यहाँ के सांसद चाहे जो भी मेंबर हो उस कमेटी के, जो भी हो, आज तक किसी आप जाइए दौड़ देहात है बगल में, आप बछवरे ले लीजिए या चरिया बरियारपुर ले लीजिए, कहीं से भी इर्द गिर्द मतलब रिफाइनरी में एक भी लोकल आदमी को काम नहीं दिया जाता है।
हम्म
इसका कारण है कि इसके नेतृत्व करने वाले कोई सही लोग नहीं हैं और ऊपर से भी कुछ गलती है जिसके कारण आज तक नहीं कोई लड़ने वाला लोग है, लेकिन उनको वहाँ अब तक नहीं पहुँचाया जाता है।
हम्म।
आज तक begusarai में बुझिए समस्या है ही है।
लगातार समाज सेवा में आप जुड़े रहते हैं मुकुल जी, क्यों नहीं प्रयास करते हैं कि यहाँ के लोगों को लाभ पहुँचाया जाए? इसको लेकर आपने मुख्यमंत्री जी से क्यों नहीं सवाल किया? यहाँ से क्या एप्लीकेशन वगैरह भेजने का प्रयास क्यों नहीं किया?
देखिए, मुख्यमंत्री जी कभी भी अति पिछड़ा समाज के एक भी नेता बनाए हैं begusarai में।
क्या बात करें, वो खुद है अति पिछड़ा के और कह रहे हैं आप नहीं बनाए।
वो खुद हैं, लेकिन यहाँ नेतागिरी begusarai जिला को देखिए तो एक भी अति पिछड़ा बेटा आपको कहीं पर अच्छा पोस्ट पर जगह पर एक भी नहीं रखा देगा, चाहे वो एमएलसी का पोस्ट हो, विधान, चाहे जे भी पोस्ट ले लीजिए ऊंचा, जो भी जो कि हक के लिए वहाँ लड़ सके, आपकी बात को आगे तक रख सके, लेकिन इसमें एक भी अति पिछड़ा का बेटा नहीं है।
हम्म। एक भी नहीं है।
इसका कारण हम नीतीश जी को देते हैं और लालू जी को भी देते हैं थोड़े थोड़े।
अच्छा।
देखिए अधिकार है कि देखिए, जब तक आप अधिकार नहीं दीजिएगा, लड़ने का काम करने के लिए हमको नहीं बढ़ाइएगा आगे, तो कहाँ से विकास हो पाएगा?
बिल्कुल।
सो पहले बताइए।
बिल्कुल।
हम लोग को बात को आगे तक पहुंचेगा तब तो विकास होगा, वहाँ तक कोई जान ही नहीं पाता है तो कहाँ से विकास होगा।
हम्म। हम्म।
पेप्सी प्लांट खुला हाल में, सब गिरिराज दास जिनको चाहे अपना लोग को सबको अपना काम दिए और अपने ही समाज के लोग को काम दिए।
अच्छा, ऐसा भी होता है कि मतलब अपने समाज के लोगों को काम देना है?
हाँ, आपने अब आप देखिए दौड़ा के आप पता कर लीजिए begusarai विधानसभा में दौड़ के begusarai के लोग दिल्ली, पंजाब, हरियाणा जाके खटता है, लेकिन बगल में प्लांट खुला है, एक भी begusarai के लोग को उसमें न काम मिला है, किसी को काम में नहीं मिला है।
किसी को नहीं।
चाहे रिफाइनरी में देख लीजिए आप, यूनियन के तहत राजनीतिक होता है, लेकिन begusarai के लोकल लोग उसमें काम करते हैं, उसमें सब बड़ा बड़ा लोग पेटी कॉन्ट्रैक्ट पर काम ले लेते हैं।
अच्छा।
जहाँ मजदूर का वेतन आय होना चाहिए इक्कीस हजार तो अठारह हजार दे के तीन हजार अपने पॉकेट में रख लिए, बाहर से मजदूर ला के काम करवा रहे हैं।
अच्छा।
एक भी लोकल नेता इस पर कोई बात रखते हैं? नहीं रखते हैं। काहे से नहीं, काहे रखेंगे?
कोई नहीं।
कोई नहीं रखेंगे। काहे कि उन्हीं के समाज के लोग लूटिए रहा है तो क्या जरूरी है बात रखना, उनका अपना कमीशन पहुंच जाता है। आएंगे और सर्किट हाउस है रिफाइनरी का, अपना वीआईपी भरे और चल दिए। क्या जरूरी है जनता पर?
तो bihar bihar में begusarai को औद्योगिक जिला माना जाता है, उद्योग है भी यहाँ पे, तो यहाँ के लोगों का विकास कैसे होगा?
विकास होगा उस समय जब यहाँ की राजनीतिक में यहाँ के अति पिछड़ा समाज के, अल्पसंख्यक समाज के, दलित समाज के बेटा उस जगह पर पहुंचेगा, तब इसके हक और अधिकार के लिए लड़ेगा। आज लालू यादव गरीब के मसीहा काहे कहलाते हैं? काहे कि वह गरीब के लिए लड़े, तब तो लोग आज उनको गरीब के भगवान मानते हैं।
बिल्कुल।
मानते हैं कि नहीं मानते हैं? सत्रह महीना में तेजस्वी यादव ने जो विकास करके दिखाया, तब तो आज युवा उनको आइकॉन मानता है।
बिल्कुल।
काम किए तब तो मान रहा है। नीतीश जी सत्रह साल रहे राज किए, लेकिन सत्रह साल में वो पहले काहे न भाजपा के साथ थे, उसी समय वो नौकरी दे देते, कहते कि मैं टीआरपी ले रहा है तेजस्वी यादव, टीआरपी नहीं ले रहा है। यदि जो काम करेगा वही दिखेगा।
अच्छा, अब तो giriraj singh textile minister भी बन चुके हैं, केंद्र में मंत्री बन चुके हैं, क्या लगता है अब begusarai का विकास पॉसिबल है, संभव है?
begusarai में गिरिराज दा जब तक रहेंगे कभी विकास नहीं होगा। begusarai में वो आते हैं और धनी मनी के घर पर जाके भोज खा लेते हैं, फोटो खिंचा के अपना begusarai से
मतलब बिना विकास के ही लोग उनको वोट दे देते हैं और वो जीत जाते हैं।
हाँ जीत जाते हैं। वो अति पिछड़ा समाज ठका रहा है, अति पिछड़ा समाज के वोट से वो जीत जाते हैं।
अच्छा।
इक्कीस लाख आबादी है begusarai विधानसभा में, मात्र पाँच लाख भूमिहार समुदाय का आबादी है और उस पर वो राज करके चल जाते हैं।
हाँ। हम्म।
वो हम लोग की कमजोरी है।
हम्म।
कमजोरी क्या है कि हम लोग के समाज के कोई उम्मीदवार नहीं हो पाते हैं।
हम्म।
अति पिछड़ा समाज के उम्मीदवार आज यदि begusarai से चुनाव लड़ता तो begusarai से गिरिराज दा कभी begusarai से जीत के नहीं जाते, या दावा करते हैं।
ये आप दावा कर रहे हैं।
और पच्चीस में भी यदि यह भूल तेजस्वी यादव करते हैं तो बता देते हैं कि फिर उन्हीं का सरकार रहेगा और सत्ता रहेगा, हम लोग सिर्फ तपली बजाने का काम करेंगे।
अच्छा, दस सालों से आप लगातार राजनीति कर रहे हैं, यहाँ के लोगों से मिलना जुलना हो रहा है, कहाँ पे कमियां कहाँ पे रह जाती है?
कमियां कमी है।
नगर जो नगर मेयर भी हैं यहाँ के, उनको लेकर भी काफी शिकायत हो रहा है।
मेयर आप देख लीजिए न, मेयर भी जीते हैं तो अति पिछड़ा के ही वोट से begusarai में मेयर जीत के गए हैं। begusarai के अभी वर्तमान जो महापौर साहब हैं वो भी अति पिछड़ा समाज के ही वोट से चुनाव जीते, और वो चुनाव जीतने से पहले साइकिल से चलते थे। कहते थे कि लोग, शहर के लोग कहते थे कि संजय दा ने ये साइकिल से चलने वाले नेता हैं, लेकिन आज उनको जाके देखिए एक एक गरीब के खोपड़ी को उजाड़ के begusarai से वो फेंक दिया है।
हम्म। क्या बात कर रहे हैं।
आप जाके पता कर लीजिए begusarai नगर निगम में जितना फुटकर था, जितना रिक्शा वाला था, जो परेशान आज इन मेयर के रीजन में है वो कभी नहीं परेशान थे गरीब गुरबा।
अच्छा, कैसे समस्या दूर होगी? क्या आपको क्या लगता है कि begusarai को प्रदूषण रहित कैसे बनाया जा सकता है, उसके लिए क्या पहल होनी चाहिए?
देखिए, प्रदूषण तो दूर होना हर एक पार्टी के लिए सबसे जरूरी है कि प्रदूषण मुक्त होना चाहिए शहर। इसमें पार्टी पॉलिटिक्स से हट के भी प्रदूषण सबके लिए खतरा है।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि जनता सब उससे प्रभावित हो।
इतना बड़ा प्रोजेक्ट रिफाइनरी है, रिफाइनरी आदि इतना बड़ा प्रोजेक्ट चला रही है, तो इर्द गिर्द जो दस मतलब मान लीजिए बगल में केसावा है, मकरदही है, चाहे जो भी इर्द गिर्द उसके रिफाइनरी के सटे हुए इलाका है, वह क्या रिफाइनरी के तरफ से क्या आज तक फायदा मिलता है begusarai जिला के तमाम जनता को? सो पहले हमको बताइए, या begusarai के हम विधायक से जानना चाहते हैं, सांसद से जानना चाहते हैं कि क्या गो गरीब के बाल बच्चा को वो रिफाइनरी अपने तरफ से पढ़ाता है, लिखाता है, जबकि प्रदूषण हम ले रहे हैं, दुख हम ले रहे हैं, तो सुख भी हमें को मिलना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल,
लेकिन आज तक किसी गरीब के बाल बच्चा को रिफाइनरी के तरफ से सौजन्य से क्या मिलता है, सो हमको बताइए।
कुछ नहीं।
कुछ नहीं मिलता, हम तो नहीं देख रहे हैं।
यदि मिलता भी होगा तो बड़े बड़े उद्योगी लोग हैं, वो अपना जाते हैं कमेटी में मीटिंग करते हैं और अपना वही सब लोग अपने में बांट के क्या करते हैं नहीं करते हैं, किसी आम गरीब के पास तक कोई चीज़ योजना का चीज़ नहीं पहुंच पाता है।
इसको लेकर आपने क्या, आप लोगों ने क्या पहल की? कहीं ना कहीं आप भी समाज सेवा से जुड़े हुए हैं, आरजेडी के नेता भी है, अत्यंत पिछड़ा प्रकोष्ठ के महासचिव भी हैं।
देखिए, हम लोग हर समय आवाज़ को उठाते हैं। आज आपने हमारी आवाज़ को सुना तब तो हमरे तक पहुंचा, किसी के जरिए ही आप जाने होंगे कि मुकुल जी भी बात को रखते हैं समाज के लिए, तब तो आप हमरे यहाँ आए। हम हर समय आवाज़ को उठाते हैं। मेरी आवाज़ को पटना तक, मैं अपने पार्टी के भी सर शीर्ष नेता का विरोध करता हूँ कि आप जो begusarai की समस्या होता है उस पर बात पटना में नहीं रखकर आप बात रखते हैं बहुत बड़े बड़े, जैसे कर्पूरी जी के, अंबेडकर जी पर राजनीतिक पर चर्चा करते हैं, पहले दिनकर जी पर चर्चा करते हैं।
दिनकर जी।
पहले तो आप ये चर्चा कीजिए कि आपकी जिला की समस्या क्या है। जिला की समस्या तो आज तक कोई नेता जाते हैं वहाँ नहीं रखते हैं, अपना गए चादर ओढ़े जो होता है सम्मान के।
अच्छा, एक और बहुत बड़ी समस्या कल हमें सुनने में आई कि लाखों छात्र जो हैं वो एडमिशन नहीं ले पा रहे हैं क्योंकि महाविद्यालयों में जगह नहीं है। ये समस्या को लेकर आप
देखिए, वहाँ पोर्टल सब खरीद लेता है, दस गो दलाल है, फिक्स है, आमदनी होता है। पोर्टल न्यूज़ को क्या क्या वहाँ से जाके दरभंगा से वहीं से बुक कर लिया, सब बुक करके अपना लिया, भर लिया, कोटा फुल कर लिया, चार गो पाँच गो मिल गया, जो हुआ दस बीस लाख रुपया एक जगह करके दे दिया, वहाँ वहाँ खरीद लिया कि हज़ार रुपये ही पेपर हमको दे दीजिए सर, सब फाइनल वहीं भर देता है। यहाँ कार्य जाइए ना स्कूल में, विद्यार्थी टौआ रहा होगा, एडमिशन होबे नहीं करता है, कहाँ से होगा? पहले से पोर्टल वहीं से फुल कर लेता है,
क्या बात है, मतलब बाहरी लोग बाहर से ही यहाँ की सीटें फुल कर देते हैं।
फुल कर देता है। उसके बाद वो बेचेगा वही सब पेपर को, फिर वो बेचेगा पाँच हजार सात हजार एक विद्यार्थी से लेगा और तब जाके वो एडमिशन होगा।
अच्छा, सरकारी महाविद्यालयों की ये
जी जी जी, इस पर तो हम कहते हैं विधायक जी को देखना चाहिए। शिक्षा पर इतना बड़ा नीतीश जी कहते हैं कि बेटी पढ़ाओ देश बचाओ, हाँ?
बिल्कुल, वो तो बेटियों के लिए बहुत कुछ करते हैं।
बेटियों के लिए बहुत कुछ करता है। जाइए अभी कॉलेज में जाइएगा, बाहर में बेटी फॉर्म भरने के लिए टौआ रहा होगा, पोर्टल सुनते हैं खुलबो नहीं किया है अभी पोर्टल, बीच में खुला तो एक के दसे मिनट में भर गया टोटल।
अच्छा,
और फिर पता चला तो कार्यकर्ता लोग हमारे राजद के जो भी कार्यकर्ता साथी लोग हैं वो शायद विरोध किए तो पोर्टल बंद किया गया। फिर सुनते हैं कि अब फिर नया चालू होगा दरभंगा से, तब आप देखिए क्या होता आगे।
नहीं, इस समस्या को लेकर आप लोग क्यों नहीं पहल करें? आप लोग जाइए, विधानसभा जाइए, नीतीश कुमार जी के पास जाइए, आपके क्षेत्र की समस्या।
हम हम तो अपने क्षेत्र की समस्या लेके हर समय जाते हैं और हर एक जगह पर जाके अपना पहुंचाते हैं खबर। देखिए जाके हम हर जगह बताते हैं, लेकिन करना न करना ऊपर का काम है। हम तो उतना बड़ा विधायक या मंत्री नेता है नहीं जितना, लेकिन हम लोग का पावर है उतना हम लोग लड़ते हैं। और आगे हम चाहते हैं तेजस्वी जी और लालू जी हमारे गरीबों के मसीहा हैं, अति पिछड़ा के आवाज़ हैं। यदि वो नहीं चाहेंगे begusarai बदले तो कौन बदल सकता है, सो पहले बताइए। आज ललन सिंह को अशोक महतो के पत्नी अनीता देवी को टिकट दिया तो ललन सिंह को जवाब दिया न, जहां साढ़े तीन लाख से अनंत सिंह को हराया था ललन सिंह, आज वही अनंत सिंह उसके साथ रह के बोला इतना वोट से जीत जाएगा, अस्सी हजार सत्तर हजार वोट से जीता ललन सिंह, उसको हम जीत नहीं मानते हैं।
बिल्कुल।
वो नीतीश जी के सरकार में थे, प्रशासन को मिला के वो जीत लिए, जो कि आपको पता होगा तीस से पैंतीस वोट पर अति पिछड़ा समाज को वोट नहीं गिराने दिया गया।
बिल्कुल, वोट नहीं देने दिया गया।
शायद आप लोग को जानकारी हमसे ज्यादा होगा।
हम्म,
आदि आप लड़ाइएगा तब तो देखिएगा कि begusarai में आपका बेटा लड़ने लायक है कि नहीं है, खटने लायक है कि नहीं है। आज वहाँ अनीता कुमारी को लड़ाया गया तो देखा न अति पिछड़ा वोट है कि नहीं है।
बिल्कुल।
यदि begusarai में अति पिछड़ा वोट नहीं रहता तो पाँच लाख बासठ हजार वोट अवधेश राय को मिलता। सो पहले बताइए, begusarai विधानसभा में अभी इस बार जो कि तीन लाख चार लाख वोट, साढ़े चार लाख वोट से giriraj singh जीते थे पिछली बार।
जीतते थे बिल्कुल पिछली बार।
इस बार देखिए कितना वोट का परसेंटेज उनका घटा। यदि राजद स्वयं चुनाव लड़ती तो begusarai विधानसभा लोकसभा भी जीत के जाती, लड़ती।
अच्छा, अगर राजद लड़ती तो।
begusarai ऐसा सीट है जो लालू यादव एक बार सातों सीट लेके गए थे begusarai से, आपको बता देते थे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और लालू यादव चाह लेगा तो इस बार भी पच्चीस में सातों के सातों सीट begusarai से लेके जाएगा।
पच्चीस में लगता है तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री बन पाएंगे, क्योंकि जो विपक्ष, जो सत्ता पार्टी है वो कह रही है कि सपना सपना ही रह जाएगा।
देखिए ना, यह तो कहना गलत है, सपना का है सपना रह जाएगा। यदि लालू यादव अपने टैलेंट पर खड़ा कर दें अपना उम्मीदवार देके, लेकिन यहाँ होता है कि बिचौलिया उसको दिला देता है, उसको दिला देता है। अरे सही जो जनता के बीच रहता है, आम आवाम से जो खटता है, तुम उसको टिकट दे के लड़ाओ ना। अरे कोई गरीब के बच्चा कोई आशय लेके नहीं राजनीतिक करता है, सो पहले बताइए। आपके बीच मेहनत कोई कर रहा है तो कुछ आशा और विनती के साथ रहता है, और जनता के बीच जो रहता है, जनता भी सोचता है कि साला इसको एक बार मिल जाएगा ना तो हम लोग इसको मदद कर देंगे, आगे बढ़ा देंगे। लेकिन आप मौका दीजिएगा तब तो आगे बढ़ेगा, लेकिन यहाँ तो मौका मिल नहीं पाता है।
मौका नहीं। चलिए, बहुत अच्छी बात कही आपने। हमारे साथ मुकुल सरदार जी थे, साफ शब्दों में कह रहे हैं कि अगर गलत हमारे नेता भी रहेंगे तो हम उनका भी विरोध करेंगे। लेकिन जहां तक बात begusarai जिले की है तो एक समय था जब लालू प्रसाद यादव ने सातों का सातों सीट जीते थे यहाँ से और जीत कर गए थे। और अभी की बात अगर हम कर ले तो लगातार यहाँ पर जो है ऊंचे वर्ग, उच्च वर्ग जिसको कहा जाता है, उनका वर्चस्व बना हुआ है, चाहे वो कोई भी पोस्ट हो सभी उनके हाथों में है। कहने के लिए तो begusarai औद्योगिक जिला है, लेकिन यहाँ के उद्योग का लाभ यहीं के लोगों को नहीं मिल पाता है, क्योंकि बहुत सारे बिचौलिए हैं जो बीच से ही लोगों को भर देते हैं और यहाँ के लोग उस तक नहीं पहुंच पाते हैं। सबसे बड़ा दुख इस, इन्हें इस बात का है कि अति पिछड़ा और बैकवर्ड कम्युनिटी के कोई भी लोग यहाँ पे उचित जगहों पे नहीं है जो ये डिसीजन ले सके कि begusarai का विकास कैसे होगा। लेकिन ये भी हकीकत से आप मुंह नहीं मोड़ सकते हैं कि वाकई bihar begusarai जो है पूरे भारत का सबसे अधिक प्रदूषित शहर बना हुआ है। पता नहीं textile minister कह दे केंद्रीय मंत्री giriraj singh कहाँ सोए रहते हैं? बोलने की बारी आती है तो बहुत लंबा चौड़ा भाषण देते हैं, लेकिन जब begusarai की बारी आती है तो शायद उन्हें भूल जाते हैं कि begusarai में क्या कुछ हुआ है और क्या कुछ करना है। बाकी इन तमाम मुद्दों पे और begusarai को लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। Live Long News देख रहे थे आप, मेरा नाम khushbu roy है। बहुत बहुत धन्यवाद।